पल्स की छोटी बड़ी जानकारी पाने के लिए Subscribe करें हमारे चैनल को और साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएँ ताकि हमारे द्वारा बनाई गई हर एक लेटेस्ट वीडियो पहुँचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की जानकारी। नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं एस टी News TV. जैसे कि आप जानते हैं कि कल हमने P S C L India limited का एक कंटेंट डाला था कि चार राज्यों के निवेशक किस तरीके से अपने पैसे को लेकर सेबी विभाग की ओर देख रहे हैं और अपने पैसे की इंतज़ार कर रहे हैं और उनको अभी तक एक फूटी भी कौड़ी उन निवेशकों तक नहीं पहुंची। तो दोस्तों, चार राज्यों के ये हिंदुस्तान के प्रत्येक राज्य की बात है जहां पर निवेशकों को अभी तक कोई फूटी कौड़ी भी उनके अकाउंट में नहीं आई। तो दोस्तों, आपने सदियों से चली आ रही एक कहावत सुनी होगी कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना। तो दोस्तों, अब ये साफ़ हो चुका है कि एक दशक तक निवेशक अपने पैसे को लेकर इंतज़ार कर रहे हैं और अब इन सभी विभागों की और सरकार की नीयत साफ़ हो चुकी है। साफ़ तरीके से हम समझ चुके हैं, यानी कि हम का मतलब दोस्तों पाँच करोड़ पिचासी लाख निवेशकों का हमारा परिवार और ये पाँच करोड़ पिचासी लाख निवेशकों का परिवार का मेहनत का पैसा उनचास हज़ार सौ करोड़ रुपया से विभाग लेकर बैठी है। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि P S L India limited एक बहुराष्ट्रीय कंपनी थी जो 40 साल से लगातार अपने काम को लीगल तरीके से करती चली आ रही थी। देश और विदेश में न जाने कितने अवार्ड इस कंपनी को मिल चुके थे और यही सत्ताधारी लोग इस कंपनी में काम भी कर चुके हैं। बात कर रहे हैं अरुण जेटली की, जो जिनका स्वर्गवास हो चुका, जो गृह मंत्री रह चुके, वही गृह मंत्री P S L India limited के लीगल एडवाइज़र थे। और दोस्तों, इन्होंने चौदह साल तक इस कंपनी के वकील बनकर रहे और वो इसकी प्रत्येक बात को अच्छी तरीके से जानते थे और सत्ता के मोह में इन्होंने एक विभीषण वाला काम किया। यानी कि विभीषण हम इसलिए कह रहे हैं कि क्योंकि विभीषण ने ही बताया था कि रावण का वध किस तरीके से होता है, उसी तरीके से स्वर्गवासी अरुण जेटली जी हाँ दोस्तों, जिन्हें गृह मंत्री भी कह सकते हैं, रह चुके हैं, उन्होंने सत्ता पाने के लिए P S L India limited की कुछ कमियां बताकर और बताया कि उनचास हज़ार सौ करोड़ रुपया जो कुबेर का ख़जाना इस पल्स इंडिया लिमिटेड में गरीब लोगों का जमा है, किस तरीके से हड़पा जा सक सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसके हड़पने के लिए सेबी विभाग को आधार बनाया गया और सेबी विभाग वो है जो सत्ता का गुलाम है, यानी कि एक कटप्पा की तरह सेबी विभाग की भूमिका है। शासन कोई भी करे लेकिन वो शास, शासन का ही गुलाम है और उसके आका जिस तरह उसको चलाते हैं उस तरीके से ये विभाग चलता है। तो दोस्तों, सेबी विभाग ने का को आधार बनाकर इस कंपनी को धराशायी किया गया। उनचास हज़ार सौ करोड़ रुपए की लूट का जो जामा पहनाया गया वो बहुत षड्यंत्र तरीके से पहनाया गया। तो दोस्तों, दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। निवेशक समझ चुके हैं, निवेशक जान चुके हैं कि अब उनका पैसा मिलना बहुत दूर की कौड़ी है। तो दोस्तों, उस कल जो कमेंट, कल जो हमने आपको कंटेंट डाला था उस पर कुछ अपने निवेशकों ने प्रतिक्रियाएं दी। वो क्या प्रतिक्रियाएं दी वो भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम बताते हैं, पुखराज पुखराज जी ने कहा है कि सर जी राम राम, हमारे किसी निवेशक का पैसा नहीं मिला है। मैं एक पीड़ित एजेंट हूँ। मैं पुखराज मेघवाल, गांव नादिया प्रभावती, तहसील भोपालगढ़, ज़िला जोधपुर, राजस्थान। तो दोस्तों, एजेंट ने बता दिया, एक खुलासा कर दिया कि किसी भी निवेशकों को निवेशक को पैसा नहीं मिला, क्योंकि ये खुद एजेंट है और एजेंट होने के नाते इन्हें प्रत्येक निवेशक का पता है कि किसके पास पैसा आया और किसके पास नहीं आया। तो दोस्तों, हमने एक वीडियो ही डाली थी और उस पर हमें चारों तरफ से ये पता चलने लगा कि इस वक्त pacl के पीड़ित निवेशकों को कहाँ कहाँ पैसा नहीं मिला। तो दोस्तों, चार राज्य नहीं, पूरे भारतवर्ष के राज्य के निवेशक अपने पैसे को लेकर परेशान हैं और सेबी विभाग के मुखौटा जो इस वक्त था वो उतर चुका है और दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। इसी तरीके से दीपक पांडे जी ने कहा है कि आप सही कह रहे हैं, सेबी ने खून के आंसू रुला रही है, से सेबी सरकार ही ग्राहकों के दुश्मन है। यहाँ दोस्तों, pacl india limited के जितने ग्राहक हैं उनके लिए इनका कहना है कि सेबी विभाग हमको पैसा देने के बजाय खून का आंसू रुला रहा है और यही असली ग्राहकों का दुश्मन है। यहाँ दोस्तों, असली ग्राहकों का दुश्मन यही है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसको आधार बनाया गया, उनचास हज़ार सौ करोड़ रुपए की लूट को जामा पहनाया गया। अब दोस्तों, इसी तरीके से प्रहलाद प्रसाद जी ने भी कहा है कि सभी पल्स के निवेशक और एजेंटों का पैसा न देने का सरकार का खेल चल रहा है, नहीं तो कब का पैसा मिल गया होता। पल्स का ज़मीन बेचकर प्रॉफिट सरकार ले रही है और गरीब निवेशकों को पैसा मारना चाहती है, जबकि उच्चतम न्यायालय के आदेश 2016 में आया कि तीन महीने के अंदर निवेशकों का पैसा सेबी वापस करे, लेकिन अभी तक कोई पैसा वापस नहीं मिला। तो दोस्तों, ये हालात सेबी विभाग के उजागर हो चुके हैं, दूध का दूध पानी का पानी हो चुका है और हर एक पीड़ित समझ चुका है कि सरकार किस तरीके से निवेशकों का पैसा हड़प रही है। प्रोसीजर के नाम पर छल कपट कर कर निवेशकों को, आम जनता को ये दिखाना चाहते हैं कि सेबी विभाग कितने सही तरीके से निवेशकों के हितों के लिए काम कर रही है, जबकि हकीकत क्या है ये लूटने वाला ही जानता है। तो पल्स के पीड़ित पाँच करोड़ पचासी लाख निवेशक एक ही कंपनी के पीड़ित हैं। तो दोस्तों, इनको इंसाफ नहीं मिल पा रहा और इंसाफ के लिए हम दर बदर भटक रहे हैं, लेकिन हमें कहीं से कहीं तक इंसाफ नहीं मिलता। सुप्रीम कोर्ट भी इन्हीं के अधीन में है, वो भी सेबी विभाग की तरीके से काम कर रही है। तो दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट हो या कोई सी भी कोर्ट हो, वो भी अगर इनके ख़िलाफ़ बोलती है तो आधी रात को उनके भी ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो अब इसी हिटलर गर्दी के चलते निवेशकों का पैसा अटका हुआ है। तो दोस्तों, ये वीडियो आज मैंने इसीलिए बनाई थी क्योंकि मैं भी एक पल्स निवेशक हूँ, मेरा भी कुछ कहने का, सुनने का, आप लोगों से अपनी परेशानी शेयर करने का एक मन रहता है। तो दोस्तों, आज मैंने अपने मन की बात आप तक पहुंचाई, आपके मन की बात आप तक पहुंचाई, सरकार किस तरीके से काम कर रही है यह भी बताई और सेबी विभाग किस तरीके से अपना काम को अंजाम दे रही है। ये शासक की गुलाम कटप्पा की तरह अपने काम को अंजाम दे रही है। हम इसकी बुराई इसलिए नहीं करते क्योंकि ये शासक की गुलाम है और शासक जिस तरीके से इनको चलाना चाहता है उसी तरीके से इसको चलना पड़ता है। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए यूएस खान को दे इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।